तो गाइज हमेशा की तरह आज फिर से हम निकले हैं बारिश का मोसम चल रहे हैं गाइज पता है बहुत जादा ब्हांकर बारिश होड़ी है और हम भी निकले हैं गुमने के लिए क्योंकि मौसम बहुत जादा अच्छा था यह जब बार वगेरा से पहले की वीडियो है गाइ तो हम वहीं देखने निकले थे तो वहां से हमने जो है थोड़े से मैंने शोर्स बनाए थोड़े से मैं मतलब प्रोपर व्लॉगिंग के लिए जो स्केल होता है वो मैंने एड़ किया इसमें दैन पूरा एंजुआ किया वैदर को बहुत सुहावना मुसम था और देखे खे आप देख सकते हो कि इतना ज्यादा हरा भरा हर याली चारो तरफ हुई पड़ी है और बहुत से लोग थे जो प्ली स्टेशन को एंजुआ कर रहे थे यहां पे खड़े होके गारियों में और हम भी यहां पे निकले थे सो हमारे तो घर के पास ही था तो हम यहां पर निकले हैं एंजॉआ करने के लिए और घूम रहे हैं और देख रहे हैं क्या कहां पर क्या बना हुए तो देखिए इस तरह से जो हैं गारियां एक मतलब स्पेस है बना हुआ चोटी सी पकड़न्डी बोलो उसको तो वहां से जो है पानी ऐसे बढ़ा मेरा था नदी की और बहुत खुबसूरत था देख सकते हो कि थोड़ा सा बारिश के मुसम में थोड़ा सा जिसकी हो जालता है काफी तो हम तो नहीं आगे गए बटन जो गारियां वगरा वाले थे वो जा रहे थे मज़ा आया देखके मैंने आ चार्द कर आई हैं हम आए है बारिश का मज़ा लेने के लिए इधर है हमारे साइड पर एक नहर और इधर हम रहे हैं घूम स्कूटी के ऊपर हम ले रहे हैं बारिश का मज़ा और हर्याली का मज़ा बहुत जदा अच्छा मोसम है तो हम निकले हैं गेड़ी पर हमारे पीछे हैं नहर और इतर है ठादी झाल झाल जलख मैं पनां आंक करना, कि बुटज को जगी, खिर्णसा करें। गजैं, पर खुटु कर दो झाल जड़ेस्टी si?" कि अब भूमने फिरने के बाद हम निकले हैं पांच पानी वाले गोल पर ट्राइ करने के लिए और नई जगासों जो है हमने यहां पर यहां पर ट्राइ किये और इसके बाद हम पहुंचे घर क्योंकि घर वाले सब वेट करें था काफी देर से निकले पर रहे थे और यहां पर गोल पर खाने के बाद हमने टिक्की भी खाई थी जिसकी वीडियो में नहीं बना पाई सो सोडी सो इसके बाद में मिलूंगी आप से अपने अगले व्लोग के अंदर सो बाबाई